Welcome to prakhar academy. आपके प्यारे से चैनल पर आपका स्वागत है और आज की शुरुआत होती है मोटिवेशनल थॉट के साथ। आज का थॉट है, I know what I want and I am going to get it. बिल्कुल साफ आपको अपना एटीट्यूड रखना है। आपको पता होना चाहिए कि आपकी डेस्टिनी क्या है, आपको पता होना चाहिए कि आप क्या चाहते हैं। यहाँ पर कोई एम्बिग्यूटी काम नहीं करती है। क्लैरिटी ऑफ थॉट, आपका लक्ष्य क्या है, आप क्या चाहते हैं, जो आप चाहते हैं उसे आपको बस प्राप्त करना है। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिखाया है कि जैसे रॉयल एनफील्ड का की इन्होंने शो किया है, तो हर एक का अपना एक एम्बिशन होता है, आपके अपने एम्बिशंस हैं, तो उन एम्बिशंस को पहले पहचानिए और पहचानने के बाद जो रास्ता है उस रास्ते को तय कीजिए और फाइनली अपने अचीवमेंट के साथ आप भी अपनी सफलता की कुंजी अपना सकते हैं, आप उसे पा सकते हैं। चलिए इसी थॉट के साथ हमारी शुरुआत होती है पहले प्रश्न के साथ। पहला प्रश्न है कि 2021 का जो पुलित्जर पुरस्कार है उसमें स्पेशल साइटेशन अवार्ड जो है वो किसने जीता है? तो मैं आपको बता दूँ, इसे जीतने वाली हैं डार्नेला फ्रेजियर। कौन है? डार्नेला फ्रेजियर हैं। अब हम बात करते हैं पुलित्जर पुरस्कारों की, तो मैं आपको बता दूँ कि पत्रकारिता और कला, इन क्षेत्रों में पुलित्जर पुरस्कार जो हैं उनकी घोषणा आपको पता ही है शुक्रवार को हो गई थी। और पिछले एक साल में हमें पता है कि जो महामारी चल रही थी यानी कोरोना वायरस, इसके कारण बट ऑब्वियस है कि लोग घरों से बाहर नहीं निकल रहे थे, ठीक है। लेकिन जो आपको याद होगा फ्लॉयड के बारे में, फ्लॉयड अमेरिका में एक पर्सन थे जिनको कि पुलिस के द्वारा जिनकी हत्या कर दी गई थी, यानी मारपीट के दौरान उनकी हत्या हो गई थी। इसी को कवर किया है इन्होंने, इसी चीज को उन्होंने कवर किया है और वो जो कवरेज है उसी के लिए इन्हें मिला है पुलित्जर पुरस्कार डार्नेला फ्रेजियर को। तो इस साल डार्नेला फ्रेजियर को स्पेशल साइटेशन दिया गया है। उन्होंने मिनेसोटा में उस घटना को रिकॉर्ड किया था जिस दौरान अश्वेत अमेरिकन जिनका नाम जॉर्ज फ्लॉयड था उनकी जान चली गई थी। आपको याद आ रहा होगा, ठीक है ना। तो ये था आपका क्वेश्चन। और अब इसके बाद आता है, जैसे ये आ गया आपका स्पेशल साइटेशन अवार्ड, तो ये डार्नेला फ्रेजियर को मिल गया है विनर के रूप में। और अब फिक्शन प्राइज की अगर हम बात करें तो ये किसको मिला है? The night watchman Louis Edith को, और telephone a novel Percival Everett, और रजिस्ट्री ऑफ माई एक लंबी लिस्ट है, आप हर एक सेक्शन देख सकते हैं, सभी हैं, आप आराम से उसको पढ़ सकते हैं। The hot winking, Katori Hall, circle jerk, the Patrick Foley, Michael Breslin, Stew Zora Howard, music prize मिला है, Stride, Tania Leon, feature photography prize है Emilio Morinetti, Taylor Hicks, poetry prize है आपका post colonial love poem poem and Diaz, treatise on stars May May Breslenberg, in the Latins of the Caroline Forche. ठीक है, इस तरह से करके एक पूरी की पूरी एक लिस्ट है, तो आप इसे आराम से देख सकते हैं। इसके बाद अगले प्रश्न पर आते हैं हम कि भारत का जो फॉरेक्स रिजर्व है यानी विदेशी मुद्रा भंडार, वो 4 जून को कितने अरब डॉलर के रिकॉर्ड स्तर पर पहुँचा था? तो आपको पता होगा ये पहुँचा था 605 अरब डॉलर पर। कितना? 605 अरब डॉलर। 28 मई को समाप्त होने वाले हफ्ते में यह रिजर्व पाँच सौ अट्ठानवे यानी 598 अरब डॉलर था, जो एक ही हफ्ते में बढ़कर 605 अरब डॉलर हो गया। और ये पहली बार है जब हमारे देश ने इस आंकड़े को छुआ है। ठीक है, तो एक हफ्ते में विदेशी मुद्रा भंडार 6.84 अरब डॉलर से बढ़ गया। अब बात आती है विदेशी मुद्रा भंडार कहाँ से आता है, विदेशी मुद्रा भंडार क्या होता है। तो बट ऑब्वियसली नाम से ही पता लग रहा है कि जो आपका विदेश से आने वाला फंड है, यानी जैसे हमारा जो बिजनेस होता है उसमें एक, एक टर्म होती है एक्सपोर्ट होता है, एक होता है इंपोर्ट होता है। एक्सपोर्ट यानी जो सामान हम बाहर भेज रहे हैं तो उसके लिए मूल्य कहाँ आएगा, वो हमारे देश में आएगा। वो प्राइस मनी जो आएगी वो कहाँ पे आएगी, वो हमारे यहाँ पर आएगी। और दूसरी तरफ जो हम लोगों ने इंपोर्ट किया यानी हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए हम जो आयात करते हैं उसके लिए धन कहाँ जाएगा, वो धन जो होगा वो भारत से बाहर जाएगा। तो अब क्या है, इन दोनों का जो डिफरेंस होता है यानी एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट, तो इससे ये पता लग जाता है कि हमारा जो, अ, क्या कहते हैं उसको बिजनेस हुआ है वो पॉजिटिव फॉर्म में रहा है या नेगेटिव फॉर्म में, यानी पॉजिटिव ट्रेड किया है हमने या नेगेटिव ट्रेड किया है। तो बट ऑब्वियसली अगर हमारा एक्सपोर्ट ज़्यादा है और इंपोर्ट कम है तो इस कंडीशन में हमारा जो फॉरेन रिजर्व है वो बढ़ेगा। तो फॉरेन रिजर्व में बेसिकली आता क्या क्या है जरा देख लेते हैं। एक तो विदेशी परिसंपत्तियां आती हैं, आईएमएफ के पास जो रिजर्व कोष है यानी कि जो रिजर्व ट्रेंच होता है वो, हमारा जो गोल्ड का भंडार होता है वो शामिल होता है, एसडीआर होता है यानी स्पेशल जो आपका ड्राइंग राइट्स होते हैं तो वो इसमें शामिल होते हैं। अब अगर हम बात करें विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में भारत की, तो भारत का क्या स्थान है, तो भारत का स्थान है पांचवा। भारत फिफ्थ प्लेस पर आता है विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में। पहले स्तर पर आता है चाइना, सेकंड नंबर पर आता है जापान, थर्ड नंबर पर आता है आपका स्विट्जरलैंड, फोर्थ पर आता है रशिया और फिफ्थ पर अपना भारत। नेक्स्ट प्रश्न आता है इसके बाद जो कैरोलिन इवर्सन है, उन्होंने हाल ही में इस्तीफा दिया है, वो किस कंपनी की ग्लोबल एडवर्टाइजिंग आपकी हेड थी? तो वो थी फेसबुक से। फेसबुक की वो आपकी क्या थी? ग्लोबल एडवर्टीजमेंट की हेड थी। अब हुआ क्या, वो रिप्लेस हुई है, उन्होंने आपको पता हुआ कि उन्होंने अपना एक सोशल मीडिया पे एक नोट छोड़ा था कि मैं इसको ड्रॉप कर रही हूँ। अब उनका स्थान किसने लिया है? उनका स्थान ले रही हैं निकोला मेंडलसॉन। ठीक है, अगला प्रश्न आता है जो कू ऐप है। देखिए कू ऐप चर्चा में आया है अभी, तो कू ऐप चर्चा में क्यों आया? क्योंकि एक देश ने उसे अपना आधिकारिक अकाउंट बना लिया है। उन्होंने ट्विटर को तो प्रतिबंधित कर दिया और भारत का जो कू ऐप है इसको उन्होंने अपना लिया है। इस कारण से कू ऐप जो है वो चर्चा में आया। अफ्रीका के एक देश नाइजीरिया ने ट्विटर को प्रतिबंधित करते हुए भारतीय ऐप कू कू ऐप को आधिकारिक तौर पर अपना अकाउंट बना लिया है। अब देख लेते हैं थोड़ा सा नाइजीरिया के बारे में। जो फेडरल रिपब्लिक ऑफ नाइजीरिया है या नाइजीरिया संघीय गणराज्य, वो वेस्टर्न अफ्रीका का एक देश है जिसकी सीमाएँ वेस्ट में यानी पश्चिम की तरफ बेनिन, पूर्व में चाड, तो मतलब आप समझ रहे होंगे वेस्टर्न साइड में क्या है उसके, बेनिन है, ईस्टर्न साइड में आपका चाड है, नॉर्थ में कैमरून है और साउथ में आपकी गुयाना की खाड़ी है। तो ये पहचान करने के लिए, जैसे आप लोग कोई मकान लेते हैं, कोई आपने दुकान ली, मकान लिया, तो क्या होता है उसमें नक्शा जो होता है उसमें लिखा जाता है कि इसके उत्तर की साइड में क्या है, इसके लेफ्ट साइड में क्या है, इसके राइट साइड में क्या है, ठीक है, जिससे कि उसकी एक लोकेशन सेट हो सके। तो उसी तरह से जैसे ये देश है, जो भी आप देश पढ़ते हैं तो उसके दाएँ बाएँ जो भी आपके फिजिकल आपको जो चीज़ दिखाई देती हैं उन चीज़ों को आपको याद रखना चाहिए कि कौन सा पर्वत है, कौन सी झील है, कौन सा सागर है जो टच कर रहा है उससे, ठीक है। इस देश के बड़े शहरों में अगर हम देखें तो अबूजा, जो इसकी भूतपूर्व राजधानी रही है लागोस के अलावा इबादान, कानो, जोस, बेनिन शहर, ये सब शहर इसके शामिल हैं। तो देखिए है क्या आपको ये देश, देश के साथ उसके शहर पढ़ने क्यों जरूरी हैं? क्योंकि यूपीएससी क्या करता है, जैसे कहीं पर कोई भी इंसिडेंट होता है तो उस इंसिडेंट के अकॉर्डिंग वो क्या, आपने देखे होंगे प्रश्न कि वो चार आपके आपको ऑप्शन दे देगा, वो बता देगा बताइए इनको आप उत्तर से दक्षिण की तरफ अरेंज कर दीजिए, या ये बता देगा बताइए ये शहर जो है वो किस देश से बिलोंग करते हैं। तो आप जब भी कोई खबर पढ़ते हैं तो आपके लिए ज़रूरी है कि जो शहर वहाँ पर कोई इंसिडेंट हुआ है तो उसको आप अपने ध्यान में रखें। नाइजीरिया पश्चिमी अफ्रीका का एक प्रमुख देश है जो पूरे अफ्रीका महाद्वीप में इस देश की आबादी से भी अधिक है। अफ्रीका महाद्वीप में इस देश की आबादी से आबादी जो है वो सबसे अधिक है। नाइजीरिया की सीमा पश्चिम में बेन, ये मैं बता चुका हूं। आगे देखिए, इनका जो राष्ट्रवाक्य है वो है unity and faith, peace and progress. राष्ट्रगान है अराइज ओ कैम्प कैम्पट्रियोट्स। और ये आप देख सकते हैं, देखिए अफ्रीका आप देख रहे हैं, अफ्रीका में आप देख रहे हैं यहाँ पे वेस्टर्न साइड में ये है, बिल्कुल कोस्टल एरिया पे, ठीक है। लोकेशन ऑफ द नाइजीरिया आपको क्लियर हो गया। अब बात आती है राजधानी की, तो राजधानी इसकी अबूजा है और सबसे बड़ा नगर किस क्या है, लागोस है, और राजभाषा इसकी इंग्लिश है। और अगर हम बात करें धर्म की तो धर्म छोड़ दीजिए, निवासी यहाँ के नाइजीरियन कहलाते हैं। सरकार जो है वो फेडरल प्रेसिडेंशियल रिपब्लिक है। प्रेसिडेंट कौन है? मोहम्मदू बुहारी है। वाइस प्रेसिडेंट येमी ओसिन बाजो हैं, ठीक है। तो ये जानकारी किसके बारे में हो गई? ये नाइजीरिया के बारे में कुछ बातें हुई। अब अगले प्रश्न की तरफ आते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना के ड्राफ्ट को स्वीकृति मिली है। हाल ही में जो मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना है उसके ड्राफ्ट को स्वीकृति देने वाले राज्य का नाम क्या है? तो इस राज्य का नाम है राजस्थान। राजस्थान में ये योजना लागू की गई है और इस योजना के अंतर्गत क्या-क्या हुआ है? जो कृषि कार्यों के लिए बिजली के उपभोक्ता हैं, यानी जो लोग कृषि में संलग्न हैं, तो बट ओबियस है उन्हें सिंचाई के लिए या किसी और कार्य के लिए जो कृषि से रिलेटेड है, जो बिजली के इस्तेमाल करना होता है, तो जो बिजली के उपभोक्ता बन गए हैं तो उन्हें जो खर्च आता है, मान लीजिए उनका खर्च जो है एक हज़ार रुपये आ रहा है, तो ये एक हज़ार रुपये अनुदान राशि के रूप में उन्हें मिल जाएगा, यानी उन्हें अपनी तरफ से कुछ पे नहीं करना है। लेकिन ये हजार रुपए अगर हम बारह महीने के हिसाब से सोचें तो टोटल मनी कितना आपका कॉस्ट करती है, ये होती है बारह हजार रुपए। तो राज्य सरकार ने कहा है कि एक हजार रुपए मासिक या बारह हजार रुपए सालाना का अनुदान राज्य सरकार देगी, लेकिन कब? जब बिजली का बिल इतना आ रहा हो। दूसरी तरफ अगर बिजली का बिल एक हजार से कम आ रहा है, मान लीजिए कि पांच सौ रुपए ही खर्च हो रहा है, तो पांच सौ रुपए खर्च होने पर बाकी के जो पांच सौ रुपए बचेंगे उस किसान के, वो उसके खाते में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। अब प्रश्न ये उठता है, सरकार इतनी उदारवादी नीति का इस्तेमाल क्यों कर रही है? तो आप समझ सकते हैं ये बचत करने का एक तरीका है। सरकार इस तरीके से लोगों को बचत करने के लिए प्रेरित कर रही है। बट ऑब्वियस है, जब हमें ये क्लियर होता है कि अगर हमारा पैसा बचेगा, यानी बिजली अगर हम कम इस्तेमाल करेंगे तो वो पैसा हमारे खाते में आएगा, तो हम क्या करेंगे, हम वेस्ट नहीं करेंगे। तो बट ऑब्वियस है, जितने भी किसान मित्र हैं या उनकी जो फैमिली मेंबर्स हैं, तो वो इस बात का ध्यान रखेंगे कि जितनी ज़रूरत है, जितनी आवश्यकता है, बस उतनी ही बिजली का इस्तेमाल करेंगे, बाकी जो पैसा है वो उनके खाते में आ जाएगा। और इससे राज्य सरकार को क्या लाभ होगा? इससे राज्य सरकार को ये लाभ होगा कि जो वेस्टेज ऑफ एनर्जी है, वेस्टेज ऑफ पावर है, वो नहीं होगा, उससे देश को भी लाभ है। ठीक है, तो अब बात हुई ये बारह हजार रुपये है। अच्छा, इस योजना में जो टोटल कॉस्ट आ रही है, टोटल लागत आ रही है, वो चौदह सौ पचास करोड़ रुपए आ रही है। ठीक है, अगला प्रश्न आता है कि लक्ष्मी नंदन बोरा जो है उनका निधन हुआ है, वे कौन थे? तो वो एक असमिया भाषा के साहित्यकार थे जिन्हें सन 1988 में साहित्य अकेडमी पुरस्कार, बाद में पद्मश्री पुरस्कार और सरस्वती सम्मान भी प्राप्त हुए थे। ठीक है, ये लक्ष्मी नंदन बोरा रहे हैं जिनका जो, जो संबंध किससे है, असमिया भाषा के साहित्यकार थे। अगला प्रश्न आता है यूके एशियन फिल्म फेस्टिवल में कितने भारतीयों को अवार्ड प्राप्त हुए हैं? तो ये प्राप्त हुए हैं थ्री इंडियंस को, यानी तीन भारतीयों को। अगला क्वेश्चन आता है टी एम कल्याण गौंडर जिनका हाल ही में निधन हुआ है, वे कौन थे? तो संविधान सभा के ये सदस्य थे और बिलोंग कहां से करते थे? ये थे आपके तमिलनाडु से। और अब तक एकमात्र ऐसे व्यक्ति थे जो कि संविधान सभा के सदस्य रहे थे और अभी हाल ही में इनका निधन हो गया है। ये तीन बार विधानसभा के सदस्य भी चुने गए हैं। ठीक है, अगला प्रश्न आता है इसके बाद, बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है बारह जून, यानी आज ही के दिन। और आज क्या बस एक थोड़ा टाइम आगे हो गया। तो थीम क्या है इसकी? Act now end child labour. कहने का मतलब ये है, ये वक्त आ गया है कि जब चाइल्ड लेबर को समाप्त कर दिया जाए। तो आप यहां देख सकते हैं ये आपका यूएन के द्वारा है, World Day Against the Child Labour twelfth June. Children from the college Lululemon and the International School of Geneva performed on the World Day Against the Child Labour event twelve six two thousand. ये तो पुराना न्यूज़ है, sorry. Act now end child labour ये अभी करंट का है आपका। This year's World Day Against Child Labour focuses on the action taken for 2021, International Year of the Elimination of Child Labour, यानी ये जो आपका 2021 है इसे International Year of the Elimination of Child Labour के रूप में सेलिब्रेट किया जा रहा है। It is the first world day since the universal ratification of the ILO's Convention number 182 on the worst forms of the child labor and takes place at the time when the COVID-19 crisis threatens to reverse the years of the progress in tackling the problem. आप देख रहे हैं कितना समस्या है कोविड के कारण, और कोविड के कारण इतनी समस्या के बावजूद इसको ये सेलिब्रेट किया जा रहा है। In nineteen, in June for World Day, the ILO and UNICEF will release new global estimates and trends on the child labor under the aegis of Alliance 8.7. The report will include an assessment of how the pace of progress towards ending the child labor is likely to be affected by the COVID-19 pandemic and the unprecedented economic crisis that has accompanied it. ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि कोविड के कारण होने वाली परेशानियाँ और इस बीच में इस आंदोलन को जो क्षति पहुँची है उस सब का आकलन किया जाएगा। For this year's World Day a week of action will be launched around twelfth June, starting with the launch of the new global estimates on the child labor. ठीक है, the events and the activities carried out during this week will be an opportunity for partners to showcase progress in carrying out their 2021 action pledges. All pledges made by the regional, national and organizational stakeholders and individuals will be featured on the website for the 2021 international year in April. तो ये देखिए इतनी सारी सूचनाएँ हुई इसके बारे में, आपको समझ आ गया होगा। अगला प्रश्न आता है उसके बाद, किस राज्य सरकार ने लाइफ साइंस पार्क में कोविड 19 या कोविड 19 कोविड 19 व्यक्ति निर्माण इकाई स्थापित करने को मंजूरी दे दी है? तो मैं आपको बता दूँ, ये जो मंजूरी दी गई है ये दी गई है किस किस राज्य के द्वारा? केरला राज्य के द्वारा दी गई। किसके द्वारा दी गई है? केरला राज्य के द्वारा। तो मैं आपको बता दूँ, Thiruvananthapuram Kerala government to start vaccine manufacturing unit at the life sciences park, which is a working group has been performed to conduct discussions with prominent vaccine manufacturing firms in the country. IAS officer Dr. S. Chitra was appointed as the project director of the proposed scheme. तो ये आपका इंडियन एक्सप्रेस ने जो इसको कवर किया है, आप इंडियन एक्सप्रेस में अगर देखेंगे तो ये पूरा कवर किया है। अभी मैंने वो कटिंग नहीं लगाई है, लेकिन आपको समझ आ गया होगा कि मैं क्या बताना चाह रहा हूं। Then new facility would work in tandem with the Institute of the Advanced Virology under the Kerala State Council for Science, Technology and Environment. तो आईएएस ऑफिसर जो डॉक्टर एस चित्रा हैं उन्हें अपॉइंट किया गया है एक प्रोजेक्ट डायरेक्टर के रूप में। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैंने इसलिए शामिल किया इसको। अगला प्रश्न है इसके बाद, विवादास्पद सोशल मीडिया टैक्स को खत्म कर दिया गया है, किस देश में खत्म किया गया है? युगांडा में। तो मैं आपको बता दूं, पहले सोशल मीडिया यूज करने पर युगांडा में ये टैक्स लिया जाता है, आपको समझ भी आ गया वो देख, देखने से ही, लेकिन अब इसको समाप्त कर दिया गया। तो उत्तर युगांडा हो गया है। राजधानी क्या है? कंपाला है। प्रेसिडेंट कौन है? युवेरी मुसेवेनी है। थोड़ा सा जान लेते हैं युगांडा के बारे में। युगांडा जो है ये गणराज्य पूर्वी अफ्रीका में, देखिए अभी हमने नाइजीरिया की बात की थी तो वो कहाँ है, वेस्टर्न कोस्ट की तरफ है, और युगांडा कहाँ पर है, ये आपका ईस्टर्न जो अफ्रीका है उसकी तरफ है में स्थित एक प्लेस है जो लैंडलॉक है। लैंडलॉक क्या होता है? लैंडलॉक कंट्री का मतलब होता है जिसको वाटर बॉडी टच ना कर रही। वाटर बॉडी से मतलब जैसे ओशियन जो है उससे वो घिरा ना हो, यानी कोस्टल एरिया ना हो, चारों तरफ से आ, सिर्फ स्थल रुद्ध कहते हैं जिसको, मतलब चारों तरफ से उसके सिर्फ लैंड हो, वाटर बॉडी ना हो, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं, लैंडलॉक्ड कंट्री कहते हैं। इसकी सीमा पूर्व में केनिया से, ये आपको याद रखना है, ईस्ट की तरफ केनिया है, नॉर्थ की आप मैप देख लीजिए, नॉर्थ में आपका सूडान है, वेस्ट में आपका कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य है, और साउथ में आप देखेंगे तो रवांडा है, ठीक है, और साथ ही तंजानिया। देश के दक्षिणी हिस्से में एक झील है जो बहुत फेमस है जिसका नाम विक्टोरिया झील है, उसका एक बड़ा भाग शामिल है। इसमें केनिया, तंजानिया से भी ये सीमा जो है वो शेयर करती है। युगांडा नाम बुगांडा राजशाही परिवार से लिया गया है, जिसमें देश का दक्षिणी हिस्सा जिसकी राजधानी कंपाला है वो भी शामिल किया जाता है। देश की एक तिहाई जनसंख्या अंतर्राष्ट्रीय गरीबी रेखा यानी दो डॉलर प्रतिदिन से भी कम कमाती है, यानी जीवन यापन इतने कम पर करती है। ये युगांडा गणराज्य के बारे में, ये उनका ध्वज है, ये चिन्ह है। राष्ट्रवाक्य क्या है? भगवान और मेरे देश के लिए। राष्ट्रगान है ओ युगांडा सुंदरता का देश। और आप ये देख सकते हैं ये ईस्टर्न कॉस्ट की तरफ, ये जो रेड कलर में आप देख रहे हैं तो ये क्या है आपका युगांडा है, थोड़ा ईस्टर्न साइड है लेकिन लैंडलॉक्ड है, क्योंकि ये आपका किसी भी सागर से, ओशन से टच नहीं हो रहा। राजधानी कंपाला बता चुका हूं, सबसे बड़ा नगर कंपाला है, राजभाषा अंग्रेजी है, ठीक है, निवासी युगांडा। सरकार लोकतांत्रिक गणराज्य है, राष्ट्रपति मैं बता चुका हूं योवेरी मुसेवेनी है, और उपराष्ट्रपति जो है वो गिलबर्ट बुकेनिया बाली बालेशा हैं, प्रधानमंत्री हैं अपोलो सिबाम्बी, ठीक है। तो ये जानकारी हुई युगांडा के बारे में। अब अगले प्रश्न पर आते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है All India Survey on Higher Education, important है। आयशे जो है उच्च शिक्षा पर अखिल भारतीय सर्वेक्षण रिपोर्ट 2019-20 के लिए छात्रों के नामांकन में 2015 से लेकर 2020 के बीच में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? तो ये जो वृद्धि हुई है रजिस्ट्रेशन में, ये हुई है 11.4 परसेंट। तो शिक्षा मंत्री जो रमेश पोखरियाल निशंक हैं, उन्हें उन्होंने ट्वीट करके ये जानकारी दी थी कि I feel delighted to announce the release of All India Survey on Higher Education 2019-20 report. As you can see, we have improved in GER Gender parity index, the number of institution of the national importance increased 80% from 75 in 2015 to 135 in 2020। देखिए, उन्होंने ये बताना चाहा कि जब से हमारी गवर्नमेंट आई है 2015, 2015 और 2020, इसके बीच में काफ़ी ग्रोथ आई है। पहले 75 था और अब वो बढ़ करके 135 हो गया है, ठीक है, जी आर बढ़ा है। अगला प्रश्न आता है उसके बाद, संयुक्त राष्ट्र महासभा के नवनियुक्त जो अध्यक्ष हैं मिस्टर अब्दुल्ला शाहिद, उन्होंने भी हाल ही में शेफ डी कैबिनेट के पद पर किसी को नियुक्त किया है। वो कौन है जिन्हें नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है के नागराज नायडू। और के नागराज जो हैं उनका ये कार्यकाल 1 ईयर का होगा और वो संयुक्त राष्ट्र में भारत के डेप्यूटी जो राजदूत हैं, ठीक है, एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आपके लिए। अगला प्रश्न आता है, मार्गरेटा हैक कौन है जिनके लिए आज गूगल ने, आज नहीं मतलब 12 जून को कल के दिन गूगल ने डूडल को डेवलप किया, मतलब उन्हीं के जैसा एक डूडल, एक कार्टून डेवलप किया है जिससे आप जान सकते हैं कि वो किनका है, वो मार्गरेटा हैक के बारे में उनको सम्मान देने के लिए। तो वो इटली की एक खगोल भौतिक विज्ञानी यानी एस्ट्रोफिजिस्ट थी। उन्होंने सन उन्नीस सौ पचानवे में एक asteroid eight, eight five five eight Haeckel की खोज की थी और उन्हीं को सम्मान देते हुए आज के दिन ये आपका गूगल ने किया है। Margareta Hack, Google pays tribute to the Italian astrophysicist with the doodle. Doodle समझते हैं ना, एक पिक्चर डेवलप हो जाती है गूगल में, आप देखते हैं जब भी आप मॉर्निंग में उठते हैं तो देखते हैं कि कोई एक नया पिक्चर लगा होता है, तो वो पिक्चर जो है वो एक तरह से एक स्पेशल डे शो करने के लिए एक तरह का ट्रिब्यूट होता है किसी को। Margareta Hack, Google Doodle, she is credited to have discovered the asteroid 8558 Hack. ये नाम था उस एस्टेरॉयड का in 1995, which was named in her honor, जिसे नाम दिया गया उनके सम्मान में। और आप देख सकते हैं ये गूगल, आप देखिए अब तो शायद चेंज हो गया होगा, तो ये आपका पिक्चर बना हुआ था मॉर्निंग से, the Google doodle on Saturday depicting the Margareta Hack. अगला प्रश्न आता है इसके बाद, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो आप छोड़ सकें। छिपकली की एक नई प्रजाति जिसका नाम सायरटोडेक्टाइल्स है, बैंगखुआया, उनका नाम किस राज्य के स्वतंत्रता सेनानी के नाम पर रखा गया? तो ये बात है मिजोरम के बारे में। मिजोरम के एक स्वतंत्रता सेनानी थे जिनके नाम पर उसका नाम रखा गया। ये है Zekho, named after the Mizo chieftain who fought British 150 years ago.
आरबीआई ने चंद्रशेखर घोष को किस बैंक का एमडी और सीईओ डेवलप किया, सॉरी बनाया? तो ये बनाया गया था बंधन बैंक के लिए। अगला प्रश्न आता है कि बुद्धदेव गुप्ता जिनका हाल ही में निधन हुआ है, उनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो उनका संबंध था आ, सिनेमा जगत से। किस कंपनी ने अनूप पुरोहित को अपना मुख्य चुनाव अधिकारी नियुक्त किया है? तो ये किया है विप्रो कंपनी ने। ये कब बनी? 1945। हेडक्वार्टर कहाँ है? बेंगलुरु। इस साल का Spanish princess of Asturias literature award किसने जीता? इमैनुअल कैरर ने। और इसके बाद अगला प्रश्न, यूरो कप जो 11-12 जून 2021 को शुरू किया गया है, वो टूर्नामेंट का संबंध किस खेल से है? तो ये फुटबॉल से रिलेटेड है। यूरो कप हर चार साल में एक बार होता है और यह फुटबॉल टूर्नामेंट के मामले में दूसरे नंबर का एक टूर्नामेंट है, क्योंकि पहले नंबर का तो आपको पता ही है फीफा। और पिछली बार ये कब हुआ था? ये 2016 में हुआ था और जिसमें पुर्तगाल विजेता रहा था। ये 2020 में होना था, लेकिन कोविड के कारण इसको डिले किया गया और इसका टाइम पीरियड बढ़ाकर या एक्सटेंड करके आगे बढ़ाया गया और आज सॉरी अब ये 11-12 जून 2021 में शुरू हुआ है। सी एच ए टी टी जिसे आप छत या जैसे भी आप पढ़ते हैं पढ़ सकते हैं। इस संघ का निर्माण किसने किया? इस संघ का निर्माण A I R B N B, OYO Yatra, ease my trip, घरेलू पर्यटन को बढ़ावा देने वाले इन कंपनियों ने किया है और इन इसके द्वारा क्या है, डिजिटल जो ट्रांसफॉर्मेशन है उसमें भी ये मदद करेगा। ठीक है, अघोषम ऑनलाइन फेस्टिवल का संबंध किस राज्य से है? तो इसका संबंध है केरला से। The cost of climate change in India report किसके द्वारा जारी की गई? Overseas development institute. इसमें कुछ प्रश्न ऐसे रह गए जो मैं डिटेल करना चाह रहा था पर नहीं कर पाया क्योंकि वीडियो पहले ही बहुत लंबा हो गया। मैं उम्मीद करता हूं आपको कंटेंट पसंद आया होगा और मुझे भी अब नींद आ रही है, तो please thanks for watching this video. Please like, share and subscribe if you like the content. Please do it. Have a good night.